Hello friends, welcome to Auto Motors. आज हम laye hai आपके लिए Aprilia S X R one twenty five का रिव्यू। तो दोस्तों वीडियो में बने रहना, एंड तक देखना वीडियो को। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर ले और बेल आइकन को दबा दे ताकि ऐसी ही वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं इस स्कूटर के अंदर उसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले दिखाना चाहूँगा आपको day time LED running lights मिल जाती है, साथ ही में आप इंडिकेटर्स का डिज़ाइन देख सकते हैं। और बात करूँ हेडलाइट्स की तो आपको डीआरएस में मिलती हैं, वाइट कलर की काफ़ी ज़्यादा शानदार लगती है देखने में। डिज़ाइन वाइज काफ़ी ज़्यादा बड़ी दी गई हैं, बोल्ड है हेडलाइट्स आगे से देख सकते हैं, ऐसा कुछ रहने वाला है डिज़ाइन। नीचे की तरफ आपको मिल जाता है बॉडी कलर्ड मड फ्लैप, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों अब दिखाना चाहूँगा आपको टायर का डिज़ाइन देख सकते हैं आप, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। और साथ ही में आपको डिस्क ब्रेक्स मिल जाती है, फ्रंट में 220 mm की डिस्क ब्रेक मिलती है। और एलॉय व्हील की बात करें तो आपको दिखाना चाहूँगा इसका डिज़ाइन, यहाँ से आप देख सकते हैं एलॉय व्हील्स का डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रहा है। फिट एंड फिनिश काफ़ी अच्छी है और व्हील साइज़ आपको मिलता है 304.8 mm का। एमआरएफ का टायर देखने को मिल जाता है। और टायर साइज़ की बात करें तो आपको 120 70 12 का टायर मिल जाता है। तो दोस्तों ऐसा कुछ लुक रहने वाला है फ्रंट से। और यहाँ पे आपको मिल जाता है ब्लैक कलर का मड फ्लैप। तो अब बात करते हैं साइड प्रोफाइल से। तो साइड प्रोफाइल से आप पूरा लुक देख सकते हैं एक बार स्कूटर का। यहाँ पे आपको स्टिकर मिल जाता है, देख सकते हैं आप डिज़ाइन ग्रीन, वाइट और रेड कलर का स्टिकर मिलता है आपको, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। यहाँ पे मैटी फिनिश मिल जाती है, प्लास्टिक में आपको एरी कट डिज़ाइन मिल जाता है स्कूटर के अंदर देखने को। और एक ग्लास मिलता है जो कि रहने वाला ब्लैक कलर का, काफ़ी ज़्यादा शानदार लगता है देखने में। एप्रीलिया की बैजिंग मिल जाती है फ्रंट में यहाँ पे। और अब बात करते हैं इसके हैंडल के बारे में, तो आपको दिखाना चाहूँगा ब्लैक कलर का आपको मिल जाता है स्कूटर के अंदर हैंडल, मेटेलिक ग्रे कलर में आपको एप्रीलिया की बैजिंग मिल जाती है यहाँ पे। और यहाँ पे लाइट्स के कंट्रोल मिल जाते हैं, इंडिकेटर पासिंग का बटन भी मिल जाता है आपको देखने को, नीचे हॉर्न मिल जाता है। और आप देख सकते हैं फिट एंड फिनिश काफ़ी अच्छी रहने वाली है। बैक मिरर आप देख सकते हैं, बैक मिरर का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। तो दोस्तों फ्रंट में आपको डिजिटल डिस्प्ले मिलता है देखने को। अब मैं इसको ऑन करके दिखाना चाहूँगा आपको एक बार। तो देख सकते हैं लुक कुछ ऐसा रहने वाला है। आपको स्पीडोमीटर मिल जाता है, टाइम देखने को मिल जाता है, ट्रिप का मीटर मिल जाता है, टेम्परेचर देखने को मिल जाता है इस वाले डिस्प्ले के अंदर, फ्यूल का इंडिकेशन देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा जो है डिस्प्ले मिलता है Aprilia S X R one twenty five में आपको। और अगर आप इसकी की को पुश करेंगे तो आपको ये स्पेस देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी शानदार रहने वाला है। यहाँ पे आप अपना वॉलेट, मोबाइल वगैरह रख सकते हैं, डॉक्यूमेंट रख सकते हैं, जो कि इजी टू यूज़ रहने वाला है आपको। लेफ़्ट साइड आपको एक चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है देखने को, यहाँ से आप अपने फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा जो फीचर है दिया गया है इस वाले स्कूटर के अंदर।
अब बात करते हैं इसके सीट्स के बारे में, तो आपको दिखाना चाहूँगा ब्लैक कलर की आपको सीट्स मिलती है, फिट एंड फिनिश काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहने वाली है। स्टिचिंग आप देख सकते हैं रेड और वाइट कलर में मिलती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रही है देखने में। तो दोस्तों साइड से आप प्रोफाइल देख सकते हैं, आपको S X R one twenty five की बैजिंग भी मिल जाती है यहाँ पे देखने को। एप्रीलिया की बैजिंग मिलती है रेड अल्फ़ाबेट में, देख सकते हैं ऐसा कुछ लुक रहने वाला है। मैटी फिनिश मिल जाती है यहाँ पे आपको ब्लैक कलर की। डायमेंशन आप स्क्रीन पे देख सकते हैं एप्रीलिया की क्या रहने वाली है। की आप देख सकते हैं दो कीज़ मिलती है आपको। और अब इसकी सीट को मैं ओपन करके दिखाना चाहूँगा आपको। तो देख सकते हैं ऐसा कुछ स्पेस देखने को मिल जाता है आपको, और आप अपना हेलमेट रख सकते हैं। आपको एक यहाँ पे लाइट भी मिल जाती है हेलोजन बल्ब के साथ। पेट्रोल आप यहाँ से डला सकते हैं। यहाँ पे आपको प्लास्टिक फिनिश देखने को मिल जाती है, देख सकते हैं ऐसा कुछ लुक रहने वाला है। सात लीटर का आपको टैंक स्पेस मिलता है इस वाले स्कूटर के अंदर। पीछे से आप सीट का एक लुक देख सकते हैं, ऐसा कुछ दिखता है पीछे से। रियर लुक की बात करें तो आपको बॉडी कलर मिलती है और ब्लैक कलर का डिज़ाइन भी देखने को मिल जाता है यहाँ पे मैटी फिनिश में। और अब बात करते हैं इसके इंजन के बारे में, तो आपको 125 सीसी का इंजन मिलता है जो कि नौ पॉइंट बवंजा पी एस की पावर जनरेट करता है, नौ पॉइंट दो न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। देख सकते हैं किक भी मिल जाती है आपको, ब्लैक कलर की फिनिश मिल जाती है। सस्पेंशन आप देख सकते हैं। पीछे भी आपको एलो व्हील्स मिल जाते हैं और आपको मिल जाता है पीछे की तरफ ड्रम ब्रेक, जिसका साइज रहने वाला है 140 एम एम का। और टायर प्रोफाइल की बात करें तो 120 70 12 का ही आपको टायर मिलता है। मड फ्लैप आपको दिख जाता है और आप पीछे से लुक देख सकते हैं एप्रीलिया का कुछ ऐसा रहने वाला है पीछे से लुक। टेल लाइट्स आप देख सकते हैं, एलईडी में आपको टेल लाइट्स मिलती है, एप्रीलिया की बैजिंग भी मिल जाती है यहाँ पे आपको देखने को। तो दोस्तों पीछे से आप डिज़ाइन देख सकते हैं, ऐसा कुछ लुक निकल के आने वाला है टेल लाइट्स का। काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रही है देखने में, अपीलिंग लुक लग रही है Aprilia S X R one twenty five की। और यहाँ पे आपको साइलेंसर देखने को मिल जाता है, डिज़ाइन आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ब्लैक कलर की मैटी फिनिश मिल जाती है देखने को। तो दोस्तों इसके फुट रेस्ट का आप डिज़ाइन देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा शानदार रहने वाला है, डिज़ाइन वाइज काफ़ी अच्छा बनाया गया है इसका फुट रेस्ट। तो दोस्तों सारी जो इंफॉर्मेशन स्पेसिफिकेशन है मैंने बता दी होगी, आई होप आपको अच्छी तरह इसके बारे में पता लग गया होगा। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर।